जहिन बच्चों आज हम लोग रूट 2 रूट 3 रूट 5 रूट 6 जितने भी रूट में नंबर्स होते हैं इन सब को हम लोग प्लॉट करेंगे एक नंबर लाइन पे ठीक है एक यह लगेगा और जैस्ट पेंसिल रहेगा मैं पेंसे बना रहा हूं ठीक है तुम लोग पेंसिल से करोगे तो क्या करना है सबसे पहले देखो है एक नंबर लाइन हम लोग ड्रॉप कर लेंगे और हम लोग सब का सीखेंगे रूट 2 का भी रूट 3 का भी रूट 5 रूट 6 जो भी नंबर से सबका मैं बता दूंगा इस्स पाइरल एक तरह से बना दूंगा उसका मैं ठीक है तो मैं ले लेता हूँ कुछ भी नंबर लाइन अब टूटेन ले ले लिए अवर मार्किंग कर दो तुम टीक तुम 5 शिटसवन ऊप नाइन 10 एंड शिवंवन फ़ैफ तो पॉइंड वाला मैंने ले रहा हूं ठीक है जिस्ट जीरो वन टू थो थ्री फोर फ़ाइफ सिट्स सवन एट नाइन अब देखो यह जो मैंने मार्किंग लिया है ना ज़रूरी नहीं तुम वन सेंटीमेटर का ही लो टीक है वन सेंटीमेटर का मैंने लिया है वन सेंटीम जैसा यह स्केल था सेंटीम वैसा है लिया तुम ऐसे भी कर सकते हो ऐसे क्या हो तो थोड़ा सा कठिना ही होती है तो करने में लेकिन कोई बात नहीं है अराम से हो जाएगा तुम लोगा वेरी सिंपल अब करोगे क्या यह तो कर लिए अब देखो यह जो वन यूनिट है ना वन यूनिट का इस पर हम पर एंटी करेंगे अगर और लिए एंगर से नापर चल्रेट कर सकते हो skill से one unit ही लोगे one centimeter का यह जो इतना distance है उतना ही लेना पड़ेगा ठीक है तो हम क्या करेंगे यह 10 है ना 10 से लेंगे तो हम 9 तक जाएंगे क्योंकि one unit चाहिए आई बास हमें one unit तो मैंने यहाँ पे one unit ले लिया ठीक है दिखरीए प्रोपर अब मैं क्या करूंगा यह वाली point को इस point से 0 से हम क्या करेंगे मिला देंगे और इसको हम नाम देंगे P1 कुछ भी नाम दे सकते हो नाम में कोई बड़ी बात नहीं है तुम P1 नाम दो कुछ भी नाम दो ठीक है अब देखो यह मेरा कितना हुआ one unit कितना हुआ यह बी बंगे वन दो न यह theorem क्या कहता है यह theorem कहता है कि अगर एक right angle triangle है right angle triangle मतलब ऐसा triangle जिसका एक angle 90 degree हो ठीक है तो अगर ऐसा triangle है तो इसको क्या बोलते है परपेंडिकुलर इसको क्या बोलते हैं base इसको बोलते है है hapotenuse ठीक है तो पाइथागोरस ठीउर्व कहता है कि हाइपोटनिज का स्क्और इस इक्वल स्टी कुल में को यहां पर देखो यह एक राइट आंगल ट्रैंगल है मैंने कहा है इसका है थिक है थेया मतलब्सक्रया जासे यहां स्कूर्स तो O P क्या मिल गया रूट्टटू मिल गया मतलब यह वाला इसटेंस होगा बंद ही सबस्का तो यह सबको याद रहना चाहिए तो यह समझ में आ गया कि किस तरह यह रूट टू ही है तो यह वैलू हमको मिल रूट करो नंबर लाइन के उपर प्लॉट करो ठीक है तो अब मैं क्या करूंगा इसको इस ओपी को मैं जस्ट ऐसे एक बार कर दूंगा ठीक है यह मैंने ट्रॉट कर दिया तो देखो यह जो मेरा मिला यह वाला जो जगा मिला यही मिला मेरा 1.4 की वैल है यही होगे मेरा 1.4 ठीक है यह वाला जो पॉइंट है तो देखो 1.4 को क्या 1 और 1.5 के बीच में आना चीए तो देखो 1.5 तो लगबग यहां आएगा अधा इसका उसके जस्ट बगल में 1.4 है इसे को बड़ा यूनिट करके दिखाते तो और ज्यादा समझ में आता ठीक है तो वह भी हम लोग देख लेंगे इस बार अब मेरे को रूट 3 ड्रॉट करना है ठीक है रूट 3 तो रूट 3 ड्रॉट करने के लिए क्या करेंगे यह जो P1 मैंने लेट किया ठाए उस P1 पे फिर से 90 डेग्रिलेंगे ठीक है तो ऐसे इस बार कर लो इसको और इसको इसमें रखेंगे और ये लाइन पर मैंने रख दिया अब लाइन पे नाइन टीका एक डॉट लगा दिया और फिर म애ं वण यू तो यह 10 है 10 से मैं 9 तक यहां तक लोंगा ठीक है तो इसको मैं एक ड्रॉ कर लेता हूं और फिर यह जो है ना उसे फिर इसको हम ऐसे मिला देंगे तो अगर यह वाला रूट 2 है और यह रूट 1 यानी सिर्फ 1 है क्योंकि वन उनिटी था तो यह क्या होगा यह हो जाएगा रूट 3 कैसा हो जाएगा रूट 3 क्योंकि इस बार सेम फॉर्मला यही फॉर्मला को फिर से फॉल्लो करो और देखोगे कि एच स्कूर इक्वल्स टू है P मतलब क्या है इस बार अब बेश ये है तो बेश क्या है रूट 2 का स्कूरेर फ्लस वॉन यानी यह भी हो जाएगा2 प्लश 1 लेजाके हूंगे ले जाकर के प्लाट कर देंगे यह जो है इसको मैं ऐसे ट्रॉ कर दूंगा और यहां पर ले जाकर रख देंगा तो रूट 3 का वैलू 1.732 होता है क्या होता है 1.732 होता है तो देखो यह भी 1 और 2 के बीच में ही आया है तो यह वाला जो पॉइंट हो जाएगा यह यह हो जाएगा हमारा 1.732 तैस रूट 2 ठीक है उसी तरह फिर अगर हमको रूट 4 का करना है तो फिर से हम क्या करेंगे यहां पर फिर से इसको 90 डिग्री पर रखेंगे ठ तो वन तक लेंगे एक लेलो तो वन यूनिट मिला करके यहां पर ले लेंगे बहुत ही सिंपल है तो यह हो गया मेरा वन यूनिट फिट से और फिर मैं इसको ओ से मिला दूँगा सोवान करते जाएंगे हम लोग ठीक है और इसका नाम दे दूँगा पी 3 तो यह जब स्कुराइर प्लस उन का स्कुराइर इत इस एक युक्वल्स तो तो यानि मेरा नहीं अरं से यहां से रखेंगे ओपी फ्री को लेंगे यहां से कॉमपस से तो तैकि तो सबस्क्राइब धी तो सबस्क्राइब तो एक्जाट्लине पे जाकर जाएगा ठीक है अगर हम सही से मिलाएंगे तो इस तरीके से हम किसी भी नंबर को रूट का जो भी नंबर होता हम उसको नंबर लाइन पर प्लॉट कर सकते हैं ध्यान से देखोंगे तो समझ में आएगा यह बहुत ही मतलब यह चोटा स्केल को लिया हो तो यह थोड़ा समझने में दिक्कात हो सकती है ठीक है लेकिन इसको बड़ा यूनिट करके लेने से क्या होगा कि स्केल में तुम्हों मेजर करके आंसर दिखानी पाते हैं ठीक है